बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हमने जो मेथड पढ़ना है, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस का हमारा टॉपिक चल रहा है और उसके अंडर हमने तीसरा मेथड पढ़ना है और उस मेथड का नाम है Runge Kutta method of order 4। लेकिन इससे पहले मैं जो मॉडिफाइड आइलर मेथड वाला लेक्चर था उसका थोड़ी सी ग्राफिकली मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि आपके पास फॉर एग्जांपल ये है वो जो एग्जैक्ट सॉल्यूशन जो है फॉर एग्जांपल आपके पास ये है। तो इनिशियल सॉल्यूशन जिसका नाम हमने अल्फ़ा रखा हुआ है, यहाँ पे हम बनाते हैं टेंजेंट लाइन और जो दोबारा मैं बनाता हूँ, मिसाल के तौर पर ये आपके पास है और यहाँ पे अल्फ़ा इनिशियल सॉल्यूशन है और इस पॉइंट को आप जो है वो टेंजेंट लाइन बनाते हैं। तो आफ्टर जो फर्स्ट स्टेप का आप सॉल्यूशन फाइंड कर रहे होते हैं तो आप कहते हैं कि जिसको आप इस पॉइंट का नाम अगर टी नाट आपने रखा हुआ है और दूसरे पॉइंट का नाम आप टी वन रखते हैं, तो इस पॉइंट के ऊपर जो सॉल्यूशन आपने फाइंड करना है जिसका नाम जो है वो डब्ल्यू वन है, which is approximation, तो आप कहते हैं कि ये जो लाइन है टेंजेंट लाइन, ये इसको अप्रॉक्सीमेट करते हैं, हालांकि जो सॉल्यूशन कर्व है वो इससे दूर है। तो जो मॉडिफिकेशन है मॉडिफाइड आइलर मेथड, वो क्या करता है, उससे जो है वो हमें क्या मिलता है, एक्चुअली उसमें थोड़ी सी जो है वो करेक्शन हो जाए। पहले स्टेप पे हम आइलर मेथड ही लगाते हैं, ये जो है वो लाइन बनी हुई जा रही है आइलर मेथड वाली, और सेकंड स्टेप में जब हम इसको करेक्ट करते हैं तो ये जो गैप है असल सॉल्यूशन और अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन वाला, अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन कहाँ से कहाँ तक है, अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन ये वाला है, अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन ये जो हाइट आपके पास आ रही है ये अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन है। और ये जो अब मैं इजाफी ऊपर ये लाइन लगा रहा हूँ, सिंगल लाइन मैंने लगाई है बारीक सी, ये एरर है, यानी असल सॉल्यूशन और अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन के दरमियान में। तो जो मॉडिफिकेशन है वो क्या करता है, वो इस पॉइंट को उठा के जो डब्ल्यू आई प्लस वन है अप्रॉक्सीमेशन को उठा के थोड़ा सा, थोड़ा सा से मतलब मैं थोड़ा सा वैसे ही इस, एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये इसको उठा के ऊपर कर देता है। तो ऊपर कर देने से जो अप्रॉक्सीमेट सॉल्यूशन जो पुराना डब्ल्यू वन था वो ये वाली हाइट है, जो इम्प्रूव्ड डब्ल्यू वन है वो आ, अगर मैं इसको साइड पे करके बनाऊँ तो इम्प्रूव्ड डब्ल्यू वन वाली हाइट ये वाली हाइट है, आ, आप यहाँ पे पहुँच गए हैं और एरर जो है वो फिर यहाँ पे रिड्यूस हो गया है। तो एक्चुअली आप जो है वो ये बात कर सकते हैं, अगर मैं इसको यानी मैं अगर इसको दोबारा चलें, दोबारा तो नहीं बनाता, ये सारा टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो ये इसकी जो है वो इम्प्रूवमेंट है। तो आइलर मेथड वाली जो लाइन है, टेंजेंट लाइन जो मैंने बनाई थी वो ये वाली जा रही है, ये आइलर मेथड वाली लाइन है। और हम अब आप ये बात कर सकते हैं कि आपने इस पॉइंट को उठा के ऊपर आप यानी करेक्ट जो है वो आपने कर लिया है, तो अब आप यहाँ पे चले गए। तो इसको इस नज़र से भी देखा जा सकता है कि पहले जो टेंजेंट लाइन थी आइलर मेथड वाली, वो ये टेंजेंट लाइन थी, और अब जो है वो टेंजेंट लाइन ये न्यू डब्ल्यू में से पास होने वाली जो लाइन है ये टेंजेंट लाइन है। आप किताबों में देखेंगे तो आपको ये इस तरह से नज़र आएगा। ये मैं इसको अब ज़रा ये बनाता हूँ इस तरह से कि ज़रा क्लियर हो जाए कि आपके पास ये असल कर्व है और ये जो है वो अप्रॉक्सीमेशन है आइलर मेथड वाली टेंजेंट लाइन वाली, और फॉर एग्जांपल इस पॉइंट टी वन के ऊपर। तो यहाँ से जो है वो जब आप मॉडिफिकेशन कर लेते हैं तो फिर यहाँ से यूँ समझ लें कि एक्चुअली आपकी जो लाइन बन रही है टेंजेंट लाइन वो ये वाली बन रही है। तो ये ग्राफिकली इसको ज़रा एक्सप्लेन करना था, ये मैंने कर दिया। आगे Runge Kutta मेथड है, इसको हमने जो है वो ड्राइव नहीं करना, हमने बस इसको यूज़ करना है। तो यूज़ इसका जो वो फार्मूला है ये यहाँ पे दिया जा रहा है कि उसी तरह से डब्ल्यू not theory इसकी वही है। आप ऊपर अगर मैं इसको फाइल आपके साथ शेयर करूँगा तो इसी तरह से होगा कि इसका जो इंट्रोडक्शन है, आगे उसका प्रॉब्लम डेफिनेशन है, सारा जो है वो सेम होगा, हाँ, सिर्फ कंप्यूट करने का थोड़ा सा फ़र्क होगा। तो डब्ल्यू नाट आपका ये इनिशियल सोल्यूशन दिया हुआ है और डब्ल्यू आईज जो है यानी W one, W two, W three वो आप इस फार्मूले से कंप्यूट करेंगे। अब ये जो डब्ल्यू ये लिखा हुआ है नीचे where I is equal to zero one two up to N minus one, तो आप इस फार्मूले से कंप्यूट करेंगे। अब इस फार्मूले में जो है ये के वन, के टू, के थ्री और के फोर जो है वो लिखा गया है, तो इनकी वैल्यूज़ ये साथ साथ दी जा रही है कि के वन इसके इक्वल है, के टू इसके इक्वल है, के थ्री इसके। तो इसको जो है वो इस तरह से लिखने की क्या ज़रूरत थी, ये इसकी ज़रूरत है के वन, के टू, के थ्री की शक्ल में, वो इसलिए है कि ये नेस्टेड फंक्शन कंप्यूटेशन है, यानी फंक्शन दर फंक्शन दर फंक्शन जो है वो ये चीज़ें जो है वो आ रही थी। आप इसको ज़रा कागज़ कलम पकड़ के आप इसको देख सकते हैं कि अगर आप यहाँ पे के वन की वैल्यू पुट कर दें जो कि ये वाली मौजूद है, और के टू की वैल्यू, के थ्री और के फोर की वैल्यूज़ आप यहाँ पे पुट कर दें, और फिर के वन सिर्फ यहाँ पे सिर्फ पुट नहीं होगा बल्कि के वन के टू में भी यूज़ हो रहा है। ये आपका के टू है और इसमें के वन जो है वो ये यूज़ हो रहा है। और फिर ये जो के टू है आ, सॉरी, ये आपका जो के टू है ये आपका सिर्फ इस में यूज़ नहीं हो रहा, बल्कि के टू जो है वो के थ्री के लिए भी यूज़ हो रहा है, और इसी तरह से के थ्री जो है वो के फोर के लिए भी यूज़ हो रहा है। तो जब आप ये के वन, के टू और के थ्री इन सारे उनको अगर ख़त्म करेंगे और ये आप इसको सिंगल लाइन फार्मूले की शक्ल में लिखेंगे, जैसा कि आपके पास आइल मॉडिफाइड आइलर मेथड में लिखा हुआ है, यानी सिंगल लाइन है डब्ल्यू आई प्लस वन के लिए, या आइलर मेथड है, सिंगल लाइन है, तो सिंगल लाइन में जब आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि इसको हैंडल करना बहुत मुश्किल है, अब बहुत से भी ज़्यादा मुश्किल है। और प्रोग्रामिंग जो है वो फिर अगर आपने कंप्यूटर प्रोग्राम बनाना है तो वो इस तरह से पॉसिबल नहीं होगा। तो इसलिए इसको इस शक्ल में लिखा है कि आपके पास जो है वो क्या है कि इनिशियल सॉल्यूशन ये है और अगले सॉल्यूशन आपने इस लाइन से कंप्यूट करने हैं, और इस लाइन में यूज़ हो रहा है के वन, के टू, के थ्री, के फोर। तो फिर पहले के वन कंप्यूट कर लें, जब वो कंप्यूट कर लिया तो फिर के टू कंप्यूट करें, और इसमें ये के वन यूज़ भी हो रहा है तो के टू आ गया। जब के टू आ गया तो के थ्री कंप्यूट करें, और इसमें के टू जो है वो यूज़ हो रहा है, और फिर के थ्री जब आपने कंप्यूट कर लिया ऊपर तो यहाँ पे यूज़ करते हो आप के फोर कंप्यूट करें। तो ये सारे जो के वन, के टू, के थ्री आपने फाइंड कर लिए हैं, इनको इनकी जो है वो मुतलका जो इनकी जगह हैं वो वहाँ पे इनको पुट करते जाएं। तो ठीक है, आपके पास जो है वो आएगा क्या आपके पास, ये आपके पास आएगा डब्ल्यू वन, यानी आपके पास जो टाइम की जो डिस्क्रिटाइजेशन थी वो क्या थी, T naught, T one, T two, T three and T four, excuse me T four. तो ये ज़ीरो से स्टार्ट कर ले थे, कर रहे थे, ज़ीरो पॉइंट फाइव का गैप था, तो इस गैप के साथ जो है वो पॉइंट्स बना लें आप। तो ये आपने ज़ीरो से स्टार्ट लेके उस प्रॉब्लम के लिए जो एग्जांपल के तौर पे सॉल्व किया गया ऑलरेडी, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो ज़ीरो से लेके आप जा रहे हैं टू तक, और ये जो आप सारे, या मैं बैकग्राउंड में जो लिखा हुआ है, मैं इसको प्रॉब्लम को ये डब्ल्यू not और ये सारे, तो इसको एक दफ़ा आप जब ये कंप्यूट करेंगे सारा, तो एक्चुअली आपने डब्ल्यू वन कंप्यूट किया है। I is equal to zero के लिए जब आप इसमें डालेंगे तो आपके पास क्या आएगा, ये डब्ल्यू वन आएगा। तो ये सारा कैलकुलेशन ये करके आपके पास डब्ल्यू वन आए। फिर इसी तरह से जब डब्ल्यू वन आ गया है तो फिर आपने जो है वो इस डब्ल्यू वन, फिर आपने I is equal to क्या ले लेना, वन ले लेना है। जब I is equal to one ले लेना है तो फिर आपके पास जो है वो डब्ल्यू यहाँ पे जो है ये I is equal to one put कर रहे हैं तो डब्ल्यू टू आ जाएगा। और इसको कंप्यूट करने के लिए फिर आपको इन चीज़ों की ज़रूरत होगी। इन चीज़ों की ज़रूरत होगी तो फिर आप के वन के लिए जो है वो के वन में दाखिल हो जाएंगे, एंटर हो जाएंगे। और के वन में आप जो है वो चूँकि आप I is equal to one लिए बैठे हैं तो इसमें डब्ल्यू की आई डब्ल्यू आई क्या बन जाएगा, डब्ल्यू वन बन जाएगा। डब्ल्यू वन पिछले स्टेप पे मौजूद है। तो ये आप के वन कंप्यूट करेंगे, फिर के टू कंप्यूट करेंगे, के थ्री कंप्यूट करेंगे और के फोर कंप्यूट करेंगे। और फिर इस तरह से ये डब्ल्यू टू और फिर डब्ल्यू थ्री और डब्ल्यू फोर जो है वो आप कंप्यूट करते चले जाएंगे। एक बात जहन में रखें, अगर आपने पहला मेथड जो है वो अगर सही तरह से नहीं किया आइलर मेथड वाला, अगर आपने उसको हाथ से उसको कैलकुलेटर उठा के और हाथ से उसके नोट्स नहीं बनाए, हाथ से उसको सॉल्व एग्जांपल को सॉल्व नहीं किया, तो फिर मॉडिफाइड आइलर मेथड और ये जो Runge Kutta method है हो सकता है यकीनन होगा कि आपको ये मुश्किल पेश आएगी, आप जो है वो गलतियाँ करेंगे। इसलिए बेहतर है अगर आपने अभी तक जो है वो इसको नहीं किया, अगर आपने अभी तक इसको जो है वो पिछले लेक्चर को तैयार नहीं किया या पिछले दोनों लेक्चर्स को तैयार नहीं किया, तो आप जो है वो दोबारा से जाएं, शुरू से ही आप इस काम को वो करें। पहला मेथड अगर आता है तो फिर दूसरा आसानी से आ जाएगा, तीसरा भी आसानी से आ जाएगा। ये जो है वो इसका प्रॉब्लम लिखा हुआ है, वही जो हम लेके चल रहे हैं। और ये वो वाली है कि आप इसको इंटरवल को जो है वो डिवाइड कर दें, वही वाली बात है। इनपुट क्या है कि आप पहला पॉइंट बताएं, आखिरी पॉइंट बताएं, नंबर ऑफ इंटरवल बताएं, इनिशियल कंडीशन बताएं, और आउटपुट है वो आपके क्या हैं, वाई हैं, वाई के अप्रॉक्सीमेशन है जिनका नाम हमने डब्ल्यू रखा हुआ है। तो ये स्टेप हैं वही कंप्यूटर प्रोग्राम के हवाले से हैं कि आपने K one, K two, K three, K four compute करना है और फिर उनकी मदद से जो वो डब्ल्यू कंप्यूट करना है। तो ये कंप्यूटर प्रोग्राम में जब हम जाएंगे तो हम इसका यानी कंप्यूटर प्रोग्राम बनाएंगे तो स्टेप्स इस तरह से हैं, यानी ये वैसे ही मैंने एल्गोरिदम किताब में दिया हुआ है, मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। तो अब ये एक एग्जांपल जो है वो सॉल्व है, यही Runge Kutta वाली। तो एक स्टेप जो है वो इसमें सॉल्व है। एक स्टेप से क्या मुराद है, W is equal to sorry I is equal to zero के लिए जो है ये सॉल्व है। तो इनिशियल सॉल्यूशन आपके पास डब्ल्यू not, ठीक है, फार्मूले में आगे के वन का फार्मूला दिया हुआ है। टी आई आपके पास क्या चाहिए, डब्ल्यू डब्ल्यू इसमें के वन कंप्यूट करने के लिए क्या चाहिए आपको, के वन कंप्यूट करने के लिए आपको एच चाहिए जो कि मौजूद है, टी चाहिए जो कि मौजूद है, डब्ल्यू आई चाहिए जो कि मौजूद है।
ये वाली वैल्यूज़ इसमें पुट करें और आप जो है वो के वन, इसको मैं ज़रा जूम कर देता हूँ, के वन कंप्यूट कर लें। कैलकुलेटर से आपने करना है, करेंगे तो ही होगा। अलबत्ता इसमें एक काम ये किया हुआ है कि इन्होंने एच जो है वो क्या लिया हुआ है, एच जो है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव के बजाय ज़ीरो पॉइंट टू लिया हुआ है। ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट में ये होगा। ये आप देखें n is equal to ten है ना, स्टेप्स जो हैं वो टेन हैं, तो इंटरवल्स, तो इसमें आपने टेन ले लेना है। यानी जब आप एच स्पेसिफ कंप्यूट करेंगे तो that this that is equal to b minus a divided by two, sorry divided by n which is equal to n अगर टेन है तो बी माइनस ए ये बन जाएगा two minus zero over ten which is equal to zero point two. तो इस केस में एच जो है वो ज़ीरो पॉइंट टू है, तो ज़ीरो पॉइंट टू के लिए इसको सॉल्व किया, के वन फाइंड कर लें, फिर के टू कर लें, के थ्री कर लें, के फोर कर लें, और इन सब की वैल्यूज़ जो हैं वो इनके ऊपर जो फार्मूला बता दिया हुआ है उसमें ये पुट करें तो आपके पास डब्ल्यू वन आ जाएगा। अब ये आपने जाना था ए से लेके बी तक, और ए को आपने डब्ल्यू not का नाम दे दिया हुआ, तो डब्ल्यू not से आगे डब्ल्यू वन है, ये आपने फाइंड कर लिया है। फिर इससे आगे आप डब्ल्यू टू फाइंड करेंगे, फिर डब्ल्यू थ्री फाइंड करेंगे, और इसी तरह से चलते जाएंगे, डब्ल्यू टेन फाइंड करेंगे, और डब्ल्यू टेन पे जो बी है आपके पास, यानी बी पॉइंट तक आप जाएंगे। तो ये जो एक काम हुआ हुआ है, ये वाला जो I is equal to zero के लिए सॉल्व किया गया है, ये यही वाला काम जो है ये आपने टेन टाइम्स करना है, तब आप बी पर पहुंचेंगे। और अगर आप h is equal to zero point five के लेके स्पेसिंग के साथ करते हैं, जैसा कि हमने आइलर मेथड किया और आपने मॉडिफाइड आइलर मेथड भी जो है वो यकीनन कर लिया है, तो फिर उसके चार स्टेप बन जाएंगे, zero, zero point five, one, one point five and two. तो ये आपको यहाँ से स्टार्ट करेंगे, एक सोल्यूशन, दूसरा सोल्यूशन, तीसरा सोल्यूशन, चार दफ़ा कंप्यूट करना होगा। और अगर आपने h जो है वो ज़ीरो पॉइंट टू ले लिया तो फिर ये आपको टेन टाइम्स जो है ये इसको कंप्यूट करना पड़ेगा। तो उसने जो है वो सॉल्व सिर्फ एक डब्ल्यू वन को करके दे दिया है, बाकियों को उसने ज़ाहिर है उसको शेयर करने की ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पे, वो आप खुद करेंगे, आप उसको कर लें। मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये जो टेन स्टेप्स हैं आ, उनको सबको आप हाथ से करें, दो कर लें, तीन कर लें, या फिर h is equal to zero point five वाले से कर लें, ज़ीरो पॉइंट फाइव वाले से कर लें, और आइलर मेथड और मॉडिफाइड आइलर मेथड के साथ साथ जो है ये सोल्यूशन कंपेयर भी हो जाएगा।
तो आप उसको ये कर सकते हैं। एक्सरसाइजेज अगेन वही जो आइलर मेथड के लिए हमने दी थी, इन्हीं को आप जो है वो मॉडिफाइड के लिए भी कर चुके हैं, अगर कर चुके हैं तो ठीक है। और इन्हीं एग्जांपल्स को जो है वो आपने Runge Kutta मेथड यानी आर के मेथड से भी आपने इसको करना है। और मैं वही बात करूँगा कि एक दो क्वेश्चन कर लें और एक आध मतलब जो छोटे स्टेप बड़े स्टेप वाले हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव वाले इनको कर लें, बाकियों को हम जो है वो इंशाल्लाह कंप्यूटर की मदद से जो है वो करने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।